आप यहाँ पर screen source देख सकते हैं और इसके माधिम से समझ सकते हैं कि इंडिया के अंदर अभी इंडिस्टिमेंड बंद होने वाला है इंडिस्टिमेंड से आप पेसर नहीं कमा पाओगे आप अगर profile बना रख्यो इनिस्टिमेर्ड से आपकी profile monetize है तो वो बंद होने वाली है उससे आपको zero earning भी नहीं होगी तो क्यों नहीं होगी और केसे होने वाली है केसे इनिस्टिमेर्ड बंद हो गया और क्यों बंद हुआ और केसे आपको उसको फिर से enable कर सकते हैं सारी ट्रिक इस वीडियो के मादम से आपको बताने वाला हो तो वीडियो सुरू से लेकर हैं तक जरूर से देख लेना और अगर आपका Facebook प्रोफाइल है तो वो कास कर आपको ये वीडियो देखना बहुत ही जरूरी है क्योंकि दोस्तों प्रोफाइल पर ये दिक्कत बहुत आ रही है और कहीं लोगों का इनिश्टी मेंड है बिल्कुल monetization बंध हो चुका है और वो भी बिना region के जिहां दोस्तों उन्होंने ना तो कभी कभी paste किया और ना ही कुछ वहाँ पर कुछ गलतिया उन्होंने करी है फिर भी उनका इनिश्टी मेंड है बिल्कुल off हो चुका जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहोगा यहाँ पर इसक्रिंसोर्ट में आपको दिखा रहा हूँ जो कि यहाँ पर not yet eligible बता रहा है जो कि इनिश्टी मेंड भी यहाँ पर not eligible है तो यहाँ पर इसक्रिंसोर्ट दूसरा में आपको दिखाता हूँ उसी प्रोफाइल का देख बिल्कोष धेरे रखना है. बिल्कुष संतोष से आपको काम करना है और दोस्तों आप प्रोफायल पर भी फिर से इंटिमेट को मुणेटाईज कर सकते हैं. जहां दोस्तों बहुत सारी कमेंट मुझे आ रहे थे इंस्टा पर DM लोग कर रहे थे कि सर इंडिया के अंदर इनिस्टिमेट बंद होने वाला है कहीं लोगों का यह ज़्यादा सवाल रहा कि सर हमारा इनिस्टिमेट बंद हो चुका है जबकि हमने कोई गलती नहीं की हमने कोई भी इसा बैसा काम किया जिसके वज़े से हमारा इनिस्टिमेट बंद हो जाए तो दोस्तों यह क्यों होगा और कहीं लोगों ने ऐसी गलती करी है जिसके वज़े से उनका इनिस्टिमेट है ना कभी भी मोनेटाइज नहीं होगा क्योंकि दोस्तों installment बंद होने के बाद आपको क्या करना है मैं आपको वदाऊँगा आप वही करते हैं तो आपका installment फटापट से 24 गंटे के अंदर इनेबल हो जाएगा तो दोस्तों वो गलती आपको नहीं कर नहीं है अगर वो गलती आप करोगे तो आपका initiative कभी भी ओन नहीं होगा तो आपको मैं यहाँ पर screen recording के अमादेम से समझा देता हूँ जो कि in buy का मैंने enable किया है जो कि इनका initiative ना वो enable हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि यहाँ पर इन्हों ने मुझे बात किया hello किया और यहाँ पर एक screen source यह बेशते हैं कि सारा हमारा monetization बंद हो चुका है जबकि हमने यहाँ पर कोई भी गलती नहीं किया है देख सकते आप यहाँ पर इन्हों ने payout का भी बेजा जो कि मैंने आपको दिखा दिया दोस्तों यह बोल रहते कि मेरा page monetized था और video पर add भी आ रहा था और मेरी earning भी हुई थी तो यहाँ पर मैंने इनको बोला कि आपने इसको professional mode को बंद कर दिया होगा तो यहाँ पर समझने वाली बात यह कि आप अगर professional dashboard को बंद नहीं करते हो ना फिर भी आपका instrument इस समय बंद हो सकता है तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इनको बोला कि आप professional days mode को mode को आपने ओप किया होगा तो इन्होंने बोला कि sir हमने यह नहीं किया है और इसके अलावा भी हमने कोई गलती नहीं किये फिर भी हमारा instrument बंद हो चुका है तो यहाँ पर देख सकते हैं जो कि जाकर यह चीज हो जाती है तो दोस्तों यह professional mode को आप ओब नहीं करोगे तो भी आपका instrument बंद हो सकता है मैं आगे चलकर आपको बताऊँगा कि कैसे इसको enable रखना है और इसको आगे चलकर कैसे enable हमेसा आपको रखना है और lifetime आप कमा पाऊगे अब आप यहाँ पर जो screenshot देख रहे है यहाँ पर जो screenshot आपको देख रहा है screen recording के मादम से तो यहाँ पर आप देख सकते है जो कि वही profile है और यहाँ पर आप देखेंगे कि इनका instrument monetize हो चुका है यहाँ दोस्तों 24 गंटे के अंदर इनका monetize हो चुका है इन्होंने ऐसा क्या किया जिसके वज़े से इनका जो page है न profile है वो वापस से instrument से monetize हो चुकी है अब मैं आपको बतादा हूँ कि इन्होंने क्या किया है और आपको क्या करना है जैसा कि आपका profile है और उसको आपने professional mode के अंदर convert कर रखा है और industry made से monetize करा रखा है तो दोस्तों इस समय हो क्या रहा है कि Facebook कहीं सारी update लेकर आ रहा है जिसके मादेम से उसके अंदर bug आ रहा है और आपका जो industry made का option है न वो आपको दिखाई नहीं दे रहा है वो आपको दिखेगा तो आपका on नहीं दिखेगा आपको off भी दिख सकता है या फिर आपका option है न बिल्कुल guide भी हो सकता है तो आपको इससे घबराना नहीं है ये automatic आपका सही हो जाएगा और choice content के अंदर automatic आपका सही होगा तो दोस्तों आपको कौन जी गलती नहीं करना है जैसा कि आपने profile बना रखिए उसको आपको professional mode को on off बार बार नहीं करना है आप उसे जैसे ही बार बार on off करोगे तो आपका instrument कभी भी on नहीं होगा दोस्तों अगर आप professional mode को बार बार on off करोगे तो दोस्तों ये काफी दिक्कत आपको आ सकती है क्योंकि आपका initiative का option apply करने का 30 दिन भी लगा सकता है, 60 दिन भी आपको लग सकते हैं, तो आपको ये गलती नहीं करना है, थोड़ा धेरे रखना है, थोड़ा सांती रखना है, और wait करना है, कभी-कभी Facebook का बग भी होता है, उस उसको भी subscribe कर लिजीगा, ताकि वहाँ पर भी मैं update आपको देता रहता हूं, जो कि वीडियो बना कर हम नहीं दे पाते हैं, उस चीज़ को हम वहाँ पर आपको दिखाते रहते हैं, और telegram चैनल को भी जरूर से subscribe कीज़ेगा, ताकि मैं वहाँ पर भी आपको update देता रहूं, बहुत ही अच्छे कासी earning कर सकते हो, या आपकी profile हो, या Facebook page हो, और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि copy paste के लिए लोग बोले हैं कि copy paste वाला काम बंद हो चुका है, उससे हम earning नहीं कर सकते हैं, भाई copy paste से भी आप अच्छे कासी earning कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों उस वीडि चैनल के बादेम से दिखाने वाले हैं, तो चैनल को जरू से सबस्क्राइब कीजिगा, ताकि आने वाली वीडियो जो आप सबसे पहले देख सकें, और ज़्यादा से ज़्यादा earning कर सकें, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में तो आपको समझ में आ गया होगा कि initiative को कैसे चैनल के वारण!